नमस्कार दोस्तों, भारत Anti satellite mission की कामयाबी के बाद एक और धमाका करने जा रहा है। इस बार भारत ने लॉन्च कर दिया है दुश्मन के राडार की लोकेशन या सही स्थिति की पूरी जानकारी दे सकने वाले सैटेलाइट को। भारत अब पूरी सटीकता या एक्यूरेसी से दुश्मन के द्वारा बॉर्डर के नजदीक लगाए गए सभी गुप्त राडार सिस्टम्स का पता बहुत पहले ही लगा लेगा। कौन सी नाव भारतीय सीमा में किस दिशा से घुस रही है और कहां कौन से आतंकवादी ठिकाने पर कितने कम्युनिकेशन के डिवाइस एक्टिव हैं, जिससे आतंकवादियों की सही संख्या का भी आसानी से पता लगाया जा सकेगा। और सिर्फ इतना ही नहीं, भारत ने एक और कामयाबी हासिल करते हुए एक ही रॉकेट से तीन अलग-अलग ऊंचाई की ऑर्बिट में सैटेलाइट को कामयाबी के साथ लॉन्च करने में भी सफलता पा ली है। यह सब कैसे हो रहा है, आइए जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है amit और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। भारत ने आज यानी 1 अप्रैल को अपने पोलर satellite launch व्हीकल से अपने सैंतालीसवें मिशन में दूसरे देशों के 28 उपग्रहों के साथ-साथ 436 किलोग्राम के अपने सबसे आधुनिक स्ट्रेटेजिक सैटेलाइट EMISAT को लॉन्च कर दिया है। इस रॉकेट को Satish Dhawan space station S H A R SHAR Sriharikota से सुबह साढ़े नौ बजे लॉन्च कर दिया गया है। बात करते हैं इस आधुनिक EMISAT satellite की, तो ये ISRO के ही इंडियन मिनी सैटेलाइट 2 I M S two bus platform का ही आधुनिक वर्जन है, आधुनिक रूप है। इस सैटेलाइट की जो बात इसे खास बनाती है वो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम मेजरमेंट। आपको पता ही है कि रडार व दूसरे कम्युनिकेशन के उपकरण जैसे मोबाइल आदि कुछ खास तरंगों का इस्तेमाल करते हैं। EMISAT satellite के द्वारा दुश्मन के द्वारा लगाए गए रडार व दूसरे कम्युनिकेशन उपकरण को आसानी से ढूंढा जा सकता है, उनका पता लगाया जा सकता है, फिर चाहे इनको दुश्मन देश ने बड़ी ही चालाकी से छुपाते हुए ही लगाया हो। भारत अब पूरी सटीकता या एक्यूरेसी से दुश्मन के द्वारा बॉर्डर के नजदीक लगाए गए सभी गुप्त रडार सिस्टम्स का पता बहुत पहले ही लगा लेगा। रडार की लोकेशन पता लगाने के बाद इसकी तरंगों या वेवलेंथ की क्षमता से यह आसानी से समझा जा सकता है कि दुश्मन किस चीज की निगरानी कर रहा है और उसकी निगरानी करने या जासूसी करने की क्षमता कितनी है। यानी एक तरह से यह सैटेलाइट radar killer सिस्टम है। दूसरे देश के रडार को पूरी तरह से ओपन में ले आता है, पूरी तरह से उसकी क्षमता को सबके सामने पब्लिक करके रख देता है। यह एमी सैटेलाइट कितने काम का है, इसका एक और उदाहरण देखिए। भारत को पता था कि पाकिस्तानी आतंकवादी संगठन जैश ए मोहम्मद का एक बड़ा आतंकवादी ट्रेनिंग कैंप pakistan के बालाकोट इलाके में है, लेकिन उसकी सही लोकेशन क्या है और इसमें कितने आतंकवादी ट्रेनिंग ले रहे हैं, इस बात का सटीक जवाब हमें मिला EMISAT की तरह के ही सैटेलाइट से।
इसी से हमें यह पता चला कि वहां 300 के करीब आतंकवादी हैं और 300 एक्टिव मोबाइल कनेक्शंस हैं। बाकी जासूसी जानकारी के साथ-साथ सैटेलाइट से मिली पक्की जानकारी से ही भारत pakistan में अंदर तक घुसकर बालाकोट इलाके में एयर स्ट्राइक करके सही ठिकानों को लेजर गाइडेड बॉम्ब से नष्ट कर पाया। इसी सैटेलाइट के साथ ही isro के ही ऑटोमेटेड आइडेंटिफिकेशन सिस्टम को भी लॉन्च किया गया है, जिसका इस्तेमाल करके भारत सटीक तौर पर यह ट्रेस कर पाएगा कि कौन सी नाव कहां, कब और किस दिशा से भारत के क्षेत्र में प्रवेश कर रही है, जिससे उसे समय रहते ही इंटरसेप्ट किया जा सके, रोका जा सके। आपको याद होगा कि 26/11 के मुंबई हमले के समय भी कई पाकिस्तानी आतंकवादी समुद्र से ही नाव के जरिए भारत की सीमा में घुसे थे। उस समय हमारे पास ये सब सिस्टम होते तो उस हमले को भी रोका जा सकता था। दोस्तों, अब बात करते हैं isro की कामयाबी की। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी isro ने एक जबरदस्त कामयाबी हासिल की है। अलग-अलग ऊंचाई के ऑर्बिट्स में अलग-अलग सैटेलाइट को स्थापित करके दिखा दिया है, और वो भी एक ही रॉकेट से। यानी अब अलग-अलग ऊंचाई की ऑर्बिट के लिए अलग-अलग रॉकेट लॉन्च करने की आवश्यकता नहीं है। सबसे पहले इस P S L V C forty five rocket ने 749 किलोमीटर ऊंचाई की ऑर्बिट में emisat satellite को सफलता के साथ स्थापित किया। उसके बाद थोड़ा नीचे आकर यानी कि 504 किलोमीटर की ऊंचाई पर दूसरी ऑर्बिट में 28 विदेशी सैटेलाइट को स्थापित किया। इसके लिए रॉकेट के इंजन को दोबारा कुछ समय के लिए चालू किया गया और अंत में रॉकेट ने 485 किलोमीटर की ऊंचाई की ऑर्बिट में पहुंचकर तीन अन्य पेलोड्स को स्थापित किया। साथ में isro ने एक नया एक्सपेरिमेंट करते हुए फोर्थ स्टेज के लिए सोलर पैनल से भी ऊर्जा उत्पन्न की और इसे इस्तेमाल किया। इस तरह के नए एक्सपेरिमेंट लगातार isro करके अपने रॉकेट्स को सबसे आधुनिक व सक्षम बनाता जा रहा है। इस रॉकेट ने भारतीय सैटेलाइट के साथ-साथ 28 विदेशी सैटेलाइट्स को भी ऑर्बिट में स्थापित किया। ये सैटेलाइट्स अमेरिका के थे, स्पेन के थे और स्विट्जरलैंड के थे। ऐसा करके ना सिर्फ isro ने सम्मान पाया बल्कि विदेशी मुद्रा यानी कि फॉरेन करेंसी भी देश के लिए अर्जित की है। वैसे इतनी बड़ी संख्या में सैटेलाइट एक ही रॉकेट से लॉन्च करना isro के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। इससे पहले भी isro ने एक ही रॉकेट से यह रिकॉर्ड कायम किया था कि एक ही बार में 104 इंडियन व विदेशी सैटेलाइट को सफलता के साथ ऑर्बिट में स्थापित किया। 2017 की 15 फरवरी को लॉन्च किए गए P S L V C thirty seven rocket ने यह कमाल दिखाया। तब इसमें एक सैटेलाइट कार्टोसेट 2 भी था जिसका अकेले का वजन 714 किलोग्राम था।
दोस्तों, isro ने देश का कितना नाम रोशन किया है इसको आप इसी बात से समझ सकते हैं कि भारत के isro ने अपने पहले ही प्रयास में मंगल ग्रह तक अपना प्रोब भेजने में सफलता पाई, जो आज तक कोई और देश नहीं कर पाया है। और इससे भी बड़ी बात यह है कि isro ने यह सब सिर्फ 400 करोड़ रुपए के बजट में कर दिखाया, जबकि दूसरे कई विकसित देश यह कमाल अरबों खरबों डॉलर लगाकर भी पहली बार में नहीं कर पाए। मंगल ग्रह के लिए इस प्रोब को 5 नवंबर 2013 को लॉन्च किया गया था और यह 298 दिनों तक यात्रा करते हुए 24 सितंबर 2014 को मंगल ग्रह के ऑर्बिट में दाखिल हुआ। हमारे वैज्ञानिक देश की सुरक्षा के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं। भारत टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में देर से आया लेकिन दुरुस्त आया। अब भारत को टेक्नोलॉजी के माध्यम से ऐसा एक रक्षात्मक कवच बनाने की ओर पूरी ताकत लगा देनी चाहिए जिससे भविष्य में कोई भी बाहरी आतंकवादी हमला हमारे देश पर ना हो पाए और हम सब सुरक्षित रह सकें। हमारे वैज्ञानिक जी जान से लगे हुए हैं। साथ ही भारत की सरकार को भी पूरी इच्छा शक्ति के साथ isro का साथ देना चाहिए। समय पर सभी जरूरी परमिशंस मिलनी चाहिए, वह फंड्स की कभी कोई कमी नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, आपकी भारत की इस स्पेस टेक्नोलॉजी की क्षमता या ताकत के बारे में क्या राय है, कृपया कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। वीडियो से संबंधित कोई सुझाव हो तो वो भी बताइए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।